BeautyExperts.
अगर आपके घर में आप या आपका घर का कोई भी मेंबर बेटनोवेट एन क्रीम को यूज़ करता है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि ये जो क्रीम है किन कारणों से यूज़ करनी चाहिए और इसके क्या लाभ हैं और क्या रियली में अगर आप इसको रंग गोरा करने के लिए यूज़ कर रहे हैं तो क्या आपके लिए बेनिफिशियल है या नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, जो ये क्रीम है बेटनोवेट एन, इसके अंदर के जो आप केमिकल्स को देखें तो ये Betamethasone वैलरेट एंड neomycin, इसके अंदर दो केमिकल्स हैं, एक Betamethasone है और एक neomycin है। आपको अगर पता होगा कि बेटनोवेट के दो और प्रोडक्ट्स आते हैं, जिनमें से एक बेटनोवेट सी भी है। बेटनोवेट के अंदर Betamethasone नाम का केमिकल तो आपको मिलेगा ही, एन का मतलब neomycin है। अब इसको neomycin को हटाकर इसके अंदर एक बेटनोवेट सी आता है, उसमें एक अलग केमिकल होता है, उसके बारे में भी मैं आपको फ्यूचर में बताऊंगा। Betamethasone के बारे में मैं आपको इंटरनेट पर विकीपीडिया पर पढ़ा देता हूं कि ये क्या है और neomycin के बारे में भी। ये जो क्रीम है इसका जो मेन जो पर्पस है दोस्तों वो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए। अगर आपके शरीर में किसी भी पार्ट पर एक्सटर्नल आपके स्किन के ऊपर कहीं भी कोई रैशेज या कोई रेडनेस होती है या कोई भी आपको लगता है कि बैक्टीरियाज की इन्फेक्शंस हो रही हैं, तो उसके लिए आप इस क्रीम को यूज़ कर सकते हैं और वो भी डॉक्टर की सलाह से यूज़ करें तो सबसे बेटर रहता है, क्योंकि ये जो क्रीम है इसके अंदर के केमिकल्स के Side effects बहुत हैं जो कि आपकी स्किन के लिए बहुत नुकसानदायक हो सकते हैं, जिनमें से सबसे एक बड़ा जो साइड इफ़ेक्ट है Betamethasone का वो है आपके जो हेयर ग्रोथ है वो बहुत बढ़ जाती है। सपोज कीजिए कि आपने इस क्रीम को अपने फेस पर लगातार यूज़ करना शुरू कर दिया, एक वीक से ज़्यादा वैसे आप इस क्रीम को फेस पर यूज़ ना करें। अगर आप ज़्यादा टाइम के लिए यूज़ करते हैं तो इसके अंदर जो इसका Betamethasone है वो आपके बालों की जो ग्रोथ है उसको बढ़ा देगा और आपके जो चेहरे पर बाल हैं वो तेज़ी से उगने लगेंगे। इरिटेशन भी आपको इससे हो सकती है। तो इस क्रीम को यूज़ करने से पहले आप इसको एक बार डॉक्टर से पूछ लें। और सबसे बड़ा क्वेश्चन जो लोग पूछते हैं कि क्या ये क्रीम आपका रंग गोरा कर सकती है? दोस्तों ये क्रीम रंग गोरा करती है, लेकिन इसको रंग गोरा करने के लिए यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जो Betamethasone और neomycin है ये आपके स्किन का जो कलर है उसको चेंज करते हैं। अब स्किन कलर चेंज होने का मतलब ये केमिकल रिएक्शन है, ना कि कोई रंग गोरा करने की क्रीम। और आप देखने में भी देखिए कि ये कहीं से आपको क्रीम लगती है कि कोई रंग गोरा करने की क्रीम है। अब आपको ये तो पता है कि इंडिया में जो रंग गोरा करने के लिए जो फेयरनेस की creams हैं उसकी मार्केट बहुत ही बड़ी है। और जीएसके ये जो ग्लैक्सोस्मिथ लाइन कंपनी है, क्या ये अपना पैसा कमाने के लिए इसको एक फेयरनेस क्रीम की तरह मार्केट में नहीं उतार सकती? बहुत आसान है उनके लिए इसको एक फेयरनेस क्रीम बनाकर मार्केट में निकालना, तो ये बेटनोवेट एन से भी ज़्यादा बिकेगी क्योंकि ये रंग गोरा कर देती है। बट वो रंग गोरा करने का कारण केमिकल रिएक्शन है, ना कि ये पर्टिकुलरली रंग गोरा करने के लिए बनी है। और इसके साथ ही मैं आपको एक और क्रीम है जो आपको पता ही होगा, फेयर एंड लवली। ये तो हम मार्केट में बहुत ही ज़्यादा देखते हैं, ये क्रीम फेयरनेस के लिए बहुत यूज़ होती है। और इसके अगर मैं आपको इंग्रेडिएंट्स पढ़ा दूं तो इसमें कहीं भी Betamethasone या फिर neomycin के बारे में नहीं लिखा हुआ। दैट मीन्स कि ये एक फेयरनेस क्रीम है जिसको कंपनियां फेयरनेस क्रीम कहकर मार्केट में उतारती हैं और इसके अंदर कहीं भी Betamethasone या फिर neomycin नहीं है। तो इसका मतलब है ये जो केमिकल्स जो आपको इस बेटनोवेट एन में दिख रहे हैं, इनको आपको अपनी फेयरनेस के लिए फेस पर यूज़ नहीं करना। और पिंपल्स के परमानेंट सोल्यूशन के लिए भी आप बेटनोवेट एन को यूज़ ना करें तो बेहतर रहेगा, क्योंकि इसके Side effects जो हैं वो लॉन्ग टर्म में काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। ये सिर्फ इन्फेक्शन के लिए यूज़ करनी चाहिए। और आप इनके इंग्रेडिएंट्स को एक बार, अगर आपके घर में भी फेयर एंड लवली मैक्सिमम घरों में मिल ही जाती है, आप इसको एक बार पढ़ लीजिएगा। इसमें कहीं भी इंग्रेडिएंट्स में ये नहीं लिखा हुआ कि इसके अंदर Betamethasone या neomycin है। हाँ, इसके अंदर आपको ग्लिसरीन जरूर मिल जाएगा। ग्लिसरीन मैक्सिमम फेयरनेस क्रीम में मिलता है जो कि फेयरनेस में आपकी हेल्प करता है। तो ये तो रही फेयर एंड लवली की बात। अब अगर इस क्रीम की बात करें, ये क्रीम की जो स्मेल है वो भी थोड़ी अजीब सी होती है। मतलब कोई ऐसा नहीं है कि परफ्यूम की खुशबू है जो आप इसको फेस पर लगाकर एक फेयरनेस क्रीम की तरह यूज़ करें। तो प्लीज़ इसको फेयरनेस क्रीम की तरह यूज़ ना करें। तो चलिए पहले मैं आपको इंटरनेट पर दिखाता हूं कि Betamethasone और neomycin होता क्या है, क्योंकि सब चीज़ों को, ऐसी जो केमिकल चीज़ें होती हैं इनको समझना और अच्छे से समझना ज़रूरी होता है। इनका एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहिए खुद से। हम सोचें कि मार्केट से ले आए हैं, चलो एक बार फेस पर लगाकर देखते हैं, अगर अच्छा रहा तो यूज़ कर लेंगे, नहीं तो नहीं। क्योंकि ये जो है चीज़ें आयुर्वेदिक नहीं हैं, इनके अंदर केमिकल्स हैं, आपके शरीर को ऐसे इफेक्ट डाल सकते हैं जो शायद ही आप कभी किसी और चीज़ के साथ उसका रिकवरी कर पाएँ। तो प्लीज़ आप कोई भी केमिकल हो, कोई भी दवाई हो, मैं ओनली बेटा बेटनोवेट एन की बात नहीं करूंगा, और भी जो दवाइयाँ मार्केट में आती हैं आप उनको बिना डॉक्टर की सलाह के यूज़ मत करें। बेटनोवेट एन हाँ बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए और इरिटेशंस वगैरह के लिए आपके लिए बहुत बेटर रहेगी, तो आप इसको आ, कम टाइम के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए हम आ, पहले Betamethasone और neomycin के बारे में देख लेते हैं। दोस्तों विकीपीडिया के बारे में तो आप जानते ही होंगे, यहाँ पर आपको बहुत से सॉल्ट्स की केमिकल्स और इवन एवरीथिंग आपको मिल जाएगा। Betamethasone को जब मैंने सर्च किया तो देखिए ये एक स्टेरॉयड है, स्टेरॉयड मेडिसिन है। इसके अंदर मैं आपको पहले इसके Side effects दिखा देता हूं। Side effects में देखिए skin irritation, itching, burning, थिनिंग ऑफ स्किन, स्किन पतली हो सकती है। एक्सेसिव हेयर ग्रोथ, ये दोस्तों एक बहुत ही बड़ा साइड इफेक्ट है एक्सेसिव हेयर ग्रोथ का। जब आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ करेंगे Betamethasone को तो आपको हेयर ग्रोथ मिलेगी। तो देखिए ये वो चीज़ें हैं जो रियली में इफेक्ट करती हैं, मैं नहीं कह रहा, ये इंटरनेट पर लिखा है ये पर्टिकुलर केमिकल्स के बारे में। तो हम ये नहीं कह सकते कि हमें बेटनोवेट यूज़ करनी चाहिए या नहीं, या हमें कौन सी क्रीम यूज़ करनी चाहिए। हमें उनके जो सॉल्ट हैं, केमिकल्स हैं, उनके बारे में पता होना चाहिए कि वो किस बार चीज़ के लिए यूज़ होते हैं, ताकि हम इन चीज़ों का एक्सपेरिमेंट ना करें अपनी स्किन के ऊपर। हमारी स्किन सेंसिटिव होती है और कभी-कभी कुछ ऐसे इफेक्ट्स हो जाते हैं जिनकी रिकवरी नहीं हो पाती। तो बेटा, Betamethasone के बारे में ये लिखा है। उसके अलावा अगर आप इसके बारे में और पढ़ना चाहें तो आप थोड़ा फ्री टाइम निकालिए और Betamethasone के बारे में इंटरनेट पर सर्च कीजिए। उसके बाद मैं neomycin के बारे में भी दिखा देता हूँ। Neomycin जो है वो भी एक it's, uh, like it is used in creams लिखा है, creams के अंदर यूज़ होता है। eyedrops में भी neomycin को यूज़ करते हैं और इसके यूजेस भी यहाँ पर लिखे हैं कि ये किस काम के लिए यूज़ होता है और इसकी सेफ्टी पर्पस के लिए कैसे इसको यूज़ करना चाहिए। तो इस तरह से आप neomycin के बारे में भी इंटरनेट पर पढ़ सकते हैं। आई होप आपको बेटनोवेट एन के बारे में थोड़ा समझ आ गया होगा कि ये क्रीम क्या है, और यही प्रोसीजर आप अपने घर की जो बाकी क्रीम हैं उनके ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। आप उनके केमिकल्स के बारे में, आप उनके अंदर के सॉल्ट के बारे में पढ़िए, उसको इंटरनेट पर पढ़िए। आजकल तो सब कुछ इंटरनेट पर अवेलेबल है कि ये चीज़ें जो हैं किस चीज़ के लिए यूज़ होती हैं। देखिए इसमें वेलरेट का भी एक अलग से मोटिव है। वेलरिक एक वेलरिक एसिड से बना है जिसके अंदर से हाइड्रोजन का एक आयन निकालकर उसको वेलरेट बनाया जाता है और इसको, अ, यूज़ किया जाता है। अ, काफ़ी, अ, creams में इनको, इसको वेलरेट को यूज़ करते हैं। बट वही है कि ये सब बैक्टीरियल इन्फेक्शन के जो हैं सॉल्ट हैं। तो प्लीज़ आप कोई भी घर में क्रीम हो उसको थोड़ा ध्यान से यूज़ कीजिए और डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए जब भी आप किसी दवाई को यूज़ करने चाहें। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। Thank you so much.